नमस्कार मित्रों, gurukul की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं Dr. Pankaj Kumar Mishra आप लोगों के सामने मृच्छकटिकम के छठे अंक को लेकर के उपस्थित हूँ। आज से हमने अपने इस छठे अंक का प्रारंभ किया है। अब इसके मूल टेक्स्ट को हम समझने की कोशिश करेंगे। उनसे पूर्व जो कहानी है, कहानी वही छोटी सी है, लघु कहानी है कि वसंत सेना चारुदत्त से मिलने के लिए पुष्पकरंडक उद्यान आने को उद्यत होती है और किसी न किसी कारण से एक गाड़ी में परिवर्तन हो जाता है और वसंत सेना शकार की गाड़ी में बैठ करके पुष्पकरंडक उद्यान की ओर चल पड़ती है। यह एक प्रकार का विपर्यय है। कवि ने इसका नाम प्रवहण विपर्यय दिया है। हम इसको भाग्य विपर्यय कह सकते हैं, हम उसको जीवन विपर्यय कह सकते हैं, हम उसको स्थिति, घटना, परिस्थिति आदि जिस किसी भी प्रकार का शब्द दे दे, उस प्रकार का एक विपर्यय देखते हैं जीवन में परिवर्तन। इससे हठात जीवन में परिवर्तन आएगा और जीवन संघर्षशील हो उठेगा, न केवल वसंत सेना का बल्कि चारुदत्त का भी। और इस परिवर्तन से एक और जो परिवर्तन होता है वह होता है आर्यक के द्वारा एक परिवर्तित गाड़ी में बैठ जाना। तो वहां पर भी हम एक देखते हैं जीवन में परिवर्तन आने का संकेत है। लेकिन उससे पूर्व एक संक्षिप्त घटना है जिसमें कि रदनिका के साथ रोहसेन आता है। रोहसेन सोने की गाड़ी के लिए जिद्द कर बैठता है। वसंत सेना उसकी उस मिट्टी की गाड़ी में अपने सारे स्वर्णाभूषण उतार करके रख देती हैं और इस प्रकार वह कहती हैं कि देखो तुम्हारी भी गाड़ी जो है अब सोने की गाड़ी हो गई, या यूं कहें अथवा कि इन सोने, इन आभूषणों से तुम इस मिट्टी के गाड़ी के बदले में सोने की गाड़ी ले लेना। यहां पर भी हम देखते हैं कि एक प्रवहण विपर्यय है, एक गाड़ी का परिवर्तन है। तो उसी प्रतीक को आधार बना करके इस छठे अंक के संवाद का परिवर्धन हुआ है। तदनुसार अगर हम इस टेक्स्ट को अब आगे पढ़ें, पढ़ने की कोशिश करें, तो पहला ही हमें एक निर्देश प्राप्त होता है, ततः प्रविशति चेटी। अगर रंगमंचीय दृष्टि से इसका हम मंचन करें तो स्पष्ट रूपेण यह देखा जाएगा कि मंच पर एक भी व्यक्ति नहीं बैठा रहेगा। मंच खाली है। अगर आज के थिएटर की भाषा में बात करें तो केवल एक लाइट जो है वो मंच पर रहेगा, रेस्ट ऑफ द जो पोर्शन है वह खाली है। और किसी साइड से आइदर लेफ़्ट और राइट किसी भी विंग से या एकदम मिडिल से हम चेटी को प्रवेश करवाएँगे। हम बात यहीं रोकते हैं, लेकिन कुछ इस मृच्छकटिकम के अंकों के परिवर्धन की विशेषता की ओर संकेत करते हैं इस ब्रैकेट वाली बातों को। आप अगर सूक्ष्मता से देखें तो नाटककार ने अभी तक के पढ़े प्रायशः सारे अंकों का प्रारंभ या तो चेट से किया है या चेटी से किया है। प्रधान चरित्र से अंक का उद्घाटन हम प्रायशः नहीं पाते हैं। और यह जबकि हम अन्य नाटकों में नहीं देखते, क्लासिकल एरा के अन्य अंकों में हम ऐसा नहीं देखते। मृच्छकटिकम का कोई भी अंक ले लें, प्रधान चरित्र से प्रारंभ होता है। इसी प्रकार आप यदि अभिज्ञान शाकुंतलम को लें तो उनके भी प्रायशः जो सारे अंक हैं वो प्रधान चरित्र से प्रारंभ होता है। यह अलग विषय है कि बीच में चेटियाँ रहती हैं, लेकिन अभी तक अगर आप देखें इन जनरल तो मृच्छकटिकम के अप टू सिक्स्थ एक्ट प्रायः सारे अंक का जो प्रारंभ है वो या तो चेट से है या चेटी से है। अस्तु, ये एक सूचना मात्र थी, आप लोग शोध कीजिएगा, ये गवेषणा का विषय है। ततः प्रविशति चेटी, चेटी मंच पर आती है और अपनी नजर दौड़ा करके अभिनय करते हुए कहेगी, कथम अद्यापि आर्या न विबुध्यते। देखिए, अगर आप व्याकरण की दृष्टि से देखें तो बड़ा ही छोटा सा इसमें हम पाएँगे कि आज भी आर्या, आर्या यानी वसंत सेना न विबुध्यते, जगाई नहीं गई। बड़ा ही सरल लट लकार वाला रूप है, लेकिन उनसे जो प्राप्त होने वाले दो संकेत हैं उस पर भी हम दृष्टि डालें कि जिस प्रकार आज भी हमें लेट तक सोने की एक आदत सी लग जाती है कि जहाँ हमें पहले निर्देश होता था, हमें कहा जाता था कि ब्रह्म मुहूर्त में जगना चाहिए, चार पांच बजे जग जाना चाहिए, वहीं दूसरी ओर आज हम क्या होते हैं कि यदि छुट्टी है तो ग्यारह बारह बजे जगते हैं, नॉर्मल हैं तो नौ दस बजे जगते हैं। दूसरे शब्दों में ये लेट सोने की या लेट जगने की परंपरा हमें प्राचीन काल में भी दिखाई देती है। एक तो यह है, क्योंकि क्या कह रहा, अद्यापि आर्या यानी आज भी आर्या, आज भी यानी और दिनों की तरह आज भी, हम ऐसे अर्थ लेंगे। देखिए कई सारी चीजें मिसिंग है, मैंने हमेशा इसीलिए कहा कि हम शब्दकोश में जो पाए जाने वाले अर्थ हैं उन अर्थों के आधार पर हमें किसी भी विषय का अनुवाद नहीं करना चाहिए। हमें जोड़िए कि आज भी मतलब अन्य दिन के तरह आज, पहले भी ऐसा होता होगा। और दूसरा कि वसंत सेना को जगाने के लिए कोई ना कोई व्यक्ति रहता होगा या कोई चेटी रहती होगी जो कि प्रातः काल में जाकर के जगाती होंगी। तो वो भी, उसका भी, उसके और भी संकेत है कि आज भी आर्या वसंत सेना को नहीं जगाया गया है। भवतु अच्छा तो ठीक है, प्रविश्य प्रतिबोधयिष्यामि। तो ठीक है, मैं ही प्रविष्ट कर, प्रवेश करके, मैं ही वहाँ जाकर के आर्या वसंत सेना को जगाऊँगी। इति नाट्येन प्रविशति, परिक्रामति। प्रविशति नहीं, नाट्येन परिक्रामति। अब ये परिक्रमा करने की क्या बात है भाई? हम तो जानते हैं कि मंदिरों में परिक्रमा करते हैं, प्रदक्षिणा करते हैं, यहाँ पर परिक्रामति का क्या है? पुनः पुनः मैं कहूँगा कि हमारे नाटकों में जो ब्रैकेट में दिए जाने वाले ये संकेत होते हैं, ये डायरेक्ट डायरेक्टोरियल जो होते हैं, वो नोट्स होते हैं। अब चेटी परिक्रमा करेगी। What does it mean इसका मतलब यह है कि चेटी अपने अभिनय में यह दिखाएगी कि जिस जगह वसंत सेना सोई हुई है, उस जगह वह प्रवेश करेगी। डायरेक्टोरियल पॉइंट ऑफ़ व्यू से एक किनारे पे, बेड पे पहले से ही वसंत सेना को सुला के रखा जाएगा एक्टिंग के मुद्रा में, जहाँ पर कि लाइट नहीं जाएगी। इसीलिए मैंने पहले कहा था कि एक मिडिल लाइट है, होल स्टेज पे लाइट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही चेटी घूम करके जाएगी वहाँ पर, फिर दूसरा लाइट हम वहाँ पर देंगे और दिखाई पड़ेगी कि वसंत सेना सो रही है। इसीलिए इति नाट्येन परिक्रामति, यानी घूम करके उस जगह तक यह जाएगी। ततः प्रविशति आच्छादित शरीरा प्रसुप्ता वसंत सेना। उसके बाद आच्छादित शरीरा, यानी शरीर पे चादर, रजाई आदि जो है मौसम के अनुकूल कोई वस्त्र होगा, कोई कवर कवर अप क्या होगा, तो उसे शरीर ढकी हुई सोई हुई वसंत सेना प्रवेश करती है। अब ये तो अलग बात हो गई। कोई भी आदमी सोई हुई या सोया हुआ, कोई भी व्यक्ति जो सोया हुआ बेड पे होगा, वो कैसे प्रवेश कर सकता है? क्योंकि क्लियर लिखा हुआ है प्रविशति, और प्रविशति का मतलब चल करके, और व्यक्ति जब चलता हुआ प्रवेश करेगा तो सोया कैसे रहेगा? तो ये तो गलत हो गया ये वाक्य। नहीं, गलत हुआ नहीं। ये भी जो है वो थिएटर के पॉइंट ऑफ़ व्यू से डायरेक्टोरियल ये इंस्ट्रक्शन है कि मंच पर पहले से ही वसंत सेना जो है एक्टिंग करते हुए सोई रहेगी, उसके ऊपर एक चादर जो है ढका रहेगा, तो वो प्रवेश है। और तभी जो मैंने अभी लाइट की चर्चा की थी कि जहाँ पर वसंत सेना लेटी होगी वहाँ पर कोई रोशनी नहीं होगी। जब घूम करके चेटी वहाँ तक जाएगी तब हमारी रोशनी उस तक पहुंचेगी और वसंत सेना को स्पॉट आउट करेंगे वहाँ पर। तो चेटी जाती है, वहाँ तक पहुँचती है और देखेंगे लिखा हुआ है निरूप्य, यानी देख करके, जो चेटी की एक्टिंग होगी ऐसे हाथ करके ऐसे करके जो भी कर सकते हैं आप। कहती है उत्तिष्ठतु आर्या, उत्तिष्ठतु आर्या, यानी हे वसंत सेना, आप जग जाएँ, जग जाएँ, समय हो गया है। जैसे हम जगाते हैं, या तो झकझोर करके दो तरीके से होगा। अगर स्वजन होते हैं, मम्मी हो, आदि हो, भाई हो, बहन हो, तो वो झकझोर करके उठाएँगे। लेकिन चूँकि यह चेटी है तो उनके शरीर को टच नहीं करेंगी, आवाज देंगी या पैर खटखट पैरों से थपथपाएँगी अपने जमीन को ताकि वहाँ तक आवाज पहुँचे। तो वही उत्तिष्ठतु उत्तिष्ठतु आर्या, ये शब्द बोलती है, ये संवाद बोलती हैं और कहती है प्रभातम संवृत्तम। अरे भाई जग जाइए, सवेरा हो गया, प्रातः काल हो गया, सूर्य उग आया। हम जो भी लोक व्यवहार में बात प्रयोग करते हैं वही इसका अनुवाद होगा। वसंत सेना पूरी तरह से अपनी वो जम्हाई लेती हुई, उबासियाँ लेती हुई या जो भी है एक एक्टिंग से उस भाव को प्रदर्शित करते हुए प्रतिबुद्ध यानी जग करके, कथम रात्रि रेव प्रभातम संवृत्तम। अरे भाई ये कैसी है, तो रात्रि रेव प्रभा यानी रात ही जो है वो प्रभात में बदल गया, मतलब अरे अभी तो रात ही है, सुबह कहाँ हुआ, मुझे और सोने दो। यही होता है ना कि जब हम किसी को जगाते हैं तो अगर कॉन्शियस है तो वो इमीडिएटली जग जाएगा, उनको पूरे दिन के अपनी सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी याद आ जाएगी। लेकिन अगर अनअवेयर है तो नहीं, अभी थोड़ा हमें और सोने दो। तो ये जो मुहावरा है, अगेन हम इस मुहावरे का अनुवाद नहीं करते, हम सिंपल उनके उस भाव को लेते हैं, अरे भाई कैसे सवेरा हो गया, अभी तो रात ही है, अभी मुझे थोड़ा और सोने दो। चीटी कहती है अस्माकम एतत् प्रभातम आर्यायाः पुनारात्रिरेव। भाई हम लोगों के लिए तो यही सवेरा है, अर्थात हम जैसे लोगों के लिए प्रातः काल हो गया है, भले ही आर्या के लिए यह रात ही हो। अर्थात मैडम वसंत सेना, आप ठीक है कि आपके लिए ये रात है, लेकिन हम जैसे लोगों को, जो काम करने वाले लोग होते हैं, जो ऑफिस में जाने वाले लोग होते हैं, उनके लिए तो सुबह हो गया, सवेरा हो गया। वसंत सेना कहती है अच्छा तो ठीक है चेटी, कुतः पुनः युष्मा युष्माकम द्यूत कर। अब देखिए जगती है और जगने के बाद भी पहला जो वाक्य है वो किसके लिए है? चारुदत्त को स्मरण कर रही है। यही प्रणय होता है, यही प्रीति होती है, यही अनुराग होता है, यही राग होता है। किस प्रकार वसंत सेना के मन का हरण उस चारुदत्त ने कर लिया है, और वह चारुदत्त को ही याद करती हुई वसंत सेना उठती है और कहती है चेटी अच्छा तो ठीक हो, बताओ कहाँ वो तुम्हारा जुआरी है। देखिए द्यूतकर शब्द यहाँ पे बड़ा ही एक प्रणय का जिसको कह सकते हैं उत्कर्ष है। मन में उस अपने प्रेमी के प्रति कितना अधिक समर्पण है कि मजाक में भी जो ये नाम है द्यूतकर, ये सुपरलेटिव विशेषण बन जाता है। ये सामान्य, पुनः कहूँगा कि इसका अर्थ हम जुआरी नहीं लेते, ये एक मजाक में एक उस इन्फैचुएशन के साथ बोला जाने वाला, प्रयोग में लाया जाने वाला संबोधन है चारुदत्त के लिए। अच्छा तो ठीक है, बताओ, अरे तुम्हारा वो जुआरी कहाँ है? चीटी आर्य वर्धमानकम समादिश्य पुष्पकरंडकम जीर्णोद्यानम गत आर्य चारुदत्त। अभी आपने जो ये गाड़ी प्रवहन विपर्य की चर्चा की थी, उसी क्रम में ये एक सूचना है, संयोजक वाक्य है कि वर्धमानकम समादिश्य, जो वर्धमानक है वह नाम है गाड़ीवान का। जो गाड़ी चलाएगा, जो गाड़ी लेकर के आया है, उसका नाम है वर्धमानक। तो चेटी सूचना देती है वसंत सेना को कि जो गाड़ीवान वर्धमानक है उनको समादिश्य, भली भांति उनको आदेश दे करके स्वयं जो चारुदत्त है वो पुष्प करंडकम जीर्णोद्यानम गतः आर्य चारुदत्त है, यानी जो आर्य चारुदत्त है अर्थात आपका जो जुआरी है वह उस पुष्प करंडक उद्यान में आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। देखिए क्लैरिटी है, क्लियर है। गाड़ी छोड़ करके चारुदत्त पहले से ही प्रतीक्षा करेगा अपनी प्रेमिका वसंत सेना का, और आज भी हम आप गाड़ी भेज देते हैं, तथानुरूप तथानुकूल व्यवस्था कर लेते हैं अपनी प्रेयसी के लिए कि जल्दी से समय पे आए, तो अपनी गाड़ी जो है वो वसंत सेना को पिक करने के लिए चारुदत्त भेज देता है। वसंत सेना पूछ बैठती है, किम समादिश्य, अरे भाई वर्धमानक को उन्होंने क्या आदेश दिया? तो चेटी कहती है, योजय रात्रौ प्रवहणम वसंत सेना गच्छतु इति। भाई तुम रात में ही अपनी गाड़ी जोत लो, क्योंकि वसंत सेना इसी से जाएगी। अर्थात उसने वर्धमानक को यह आदेश दिया था कि गाड़ी को पहले से ही तैयार कर लो और लेकर चले जाओ वसंत सेना के घर के पास, और उसी गाड़ी से वसंत सेना मेरे से मिलने पुष्पकरंडक उद्यान आएगी। अब एक शब्द यहां पर जो शुरू में चेटी के डायलॉग में है, जीर्णोद्यानम, जीर्ण उद्यान, अनुवादात्मक दृष्टि से काफी पुराना उद्यान। अब जीर्ण उद्यान कहने से भाव अभिव्यक्त नहीं होते। इसका मतलब यह होता है कि जहां की पेड़ पौधे आदि सूख गए हों, इसलिए वो जीर्ण है। नहीं, हम यहां पर जीर्ण का मतलब सूखा या इस तरह नहीं लेंगे, हम यहां पर लेंगे जो बहुत पहले का प्राचीन उस समय का जो सबसे प्रसिद्ध उद्यान है जिसका नाम पुष्पकरंडक है, उस पुष्पकरंडक उद्यान में, अर्थात जहां पर सारी व्यवस्था होगी, परंपरा से चला आ रहा जो उद्यान, सबके आमोद प्रमोद आनंद का जो स्थान है, उस उद्यान में वह गया है। तो मैं जीर्ण उद्यानम की ओर थोड़ा सा यह संकेत देना चाहता है था। वसंत सेना कहती है, चेटी कुत्र मया गंतव्यम, और तो ये बताओ कि अब मैं कहां जाऊं, मैं कहां जाऊं, मुझे कहां जाना चाहिए? तो चेटी कहती है कि ये पूछने की कोई बात है क्या आर्य, यत्र चारुदत्त है। अरे भाई जहां चारुदत्त गए हैं वहीं पे आपको जाना चाहिए।
वसंत सेना खुशी से, प्रसन्नता से चेटी को जाकर के आलिंगनबद्ध कर लेती है। आप देखेंगे ब्रैकेट में लिखा हुआ है, चेटीम परिष्वज्य। पूरी तरह से अपनी चेटी अपने उस कहने के लिए चेटी है, लेकिन हम आप देखिए कि किसी भी प्रकार का बैरियर नहीं है। जब प्रसन्नता अपनी सीमा का उल्लंघन कर जाती है तो छोटे बड़े सबका भेदभाव मिटा देती है। और वही स्थिति हम यहाँ पाते हैं कि वसंत सेना अपने उस प्रसन्नता में, अर्थात चेटी ने वसंत सेना के मन के अनुकूल निर्णय दिया कि आपको भी चारुदत्त के पास जाना चाहिए, जहाँ चारुदत्त गया है। तो वसंत सेना को लगता है कि एक मुझे प्रमाण पत्र मिल गया, जो क्योंकि मेरे मन की बात इसने कह दी और इस प्रकार खुशी से वह गले से लगा लेती है। वसंत सेना कहती है, चेटी सुष्ठु न निर्ध्यातो निर्ध्यातो या रात्रो, तदद्य प्रत्यक्षम प्रेक्षिष्ये। चेटी किम प्रविष्टाह मिह अभ्यंतर चतुःशालकम। कहते हैं कि देखो भाई, मैं सही बता रहा हूँ कि मेरी जो रात्रि है अभी तक बीती नहीं है। मैंने रात में, पूरे रात में जो है मैं उन्हीं आ, कुछ भी मैं समझ नहीं पाया, सोच नहीं पाया, और मैं इस तरह से मेरी रात बीत गई कि मैं उनको ध्यान ही नहीं कर पाया। प्रसन्नता का विषय यह है कि तदद्य प्रत्यक्षम प्रेक्षिष्ये, कि आज मैं उनको प्रत्यक्ष देखूँगी। देखिए, दो बातें होती है। अभी तक ऐसा नहीं है कि चारुदत्त और वसंत सेना की आपस की बात नहीं हुई है या मिले नहीं हैं, लेकिन ये जो तदद्य प्रत्यक्षम प्रेक्षिष्ये का मतलब है कि फ़र्स्ट टाइम दोनों एकांत में आपस में इस तरह से मिलेंगे, उनकी बातों को सुनेंगे, उनके व्यक्तित्व को देखेंगे, उनमें जो मेरी आसक्ति है उस आसक्ति के सारे कारणों को मैं आज अपने में आत्मसात कर लेना चाहूँगी। इसीलिए ये जो वाक्य है, ये छोटा वाक्य है, लेकिन जिसको हम कह सकते हैं एक बड़ा ही भावनात्मक दृष्टि से बड़ा ही सुंदर है कि आज मैं पहली बार उनको भर आँखों से देखूँगी, पूरी आँखों से देखूँगी। मैं रात में भी उसको ध्यान नहीं कर पाया, न रात में उनके विषय में सोच पाया, न रात में वो मेरे सपने में आए, इसलिए आज मैं उनको देख पाऊँगी। चेटी किम प्रविष्टा अहम यह अभ्यंतर चतुःशालकम। अब कहता है कि अहम इह अभ्यंतर अभ्यंतर चतुःशालकम, ये जो भीतर का जो चतुःशालक है, चौराहा कह लें या कोई एक विशिष्ट चतुःशालक यानी घर है, तो क्या हमें घर के भीतर जाना चाहिए?
चेटी कहता है, न केवलम अभ्यंतर चतुःशालकम सर्वजनस्यापि हृदयम प्रविष्टा। कहते हैं कि केवल अभ्यंतर चतुःशालक ही नहीं, सारे लोगों के हृदय में आप प्रविष्ट हो गई हैं। अब ये जो सर्वजन है, सर्वजन का मतलब तो यही है कि पूरे इस उज्जैनी के जो लोग हैं उनके हृदय में आप प्रविष्ट हैं, है ना। तो वो केवल चतुःशालक जो है उतना मात्र नहीं है। वसंत सेना अपि संतप्यते चारुदत्तस्य परिजनः। जो चारुदत्त के जो परिजन हैं वे पीड़ित तो नहीं होंगे, उनको बुरा तो नहीं लगेगा? ये प्रश्न है। मैंने पहले भी कई बार अपने व्याख्यान में बताया है और आप लोग भी जानते होंगे, जब सामान्य सरल और सही वाक्य जब अपि से प्रारंभ होता है तो वो शंका, संदेह और प्रश्न का रूप ग्रहण कर लेता है। तो इसलिए वो चेटी से वसंत सेना पूछती है कि क्या चारुदत्त के जो परिजन हैं वे संतप्त तो नहीं होंगे? चेटी कहती हैं संतप्यति, हाँ भाई क्यों नहीं पीड़ित होंगे, जरूर पीड़ित होंगे। वसंत सेना कहती है कदा भाई, कब कैसे पीड़ित होंगे? चेटी कहती है यदा आर्या गमिष्यति, यानी जब आर्या वहां पर जाएंगी, पहुंचेंगी तो बुरा तो लगना ही चाहिए, है ना। वसंत सेना कहते हैं कि तदा मया प्रथमं संतप्तव्यम चेटी गृहाण माम रत्नावलीम मम भगिन्या आर्याभूताय गत्वा समर्पय वक्तव्यम च अहं श्री चारुदत्तस्य गुणनिर्जिता दासी तदा युष्माकमपि तदेषा तथैव कंठाभरणं भवतु रत्नावली। अब देखिए ये जो आ, बातें हैं, और वसंत सेना कहती है कि ठीक है, मैं अगर चतुःशालक जाती हूँ वहाँ पर, तो चतुःशालक जाने पर, उनके घर जाने पर चारुदत्त के लोग पीड़ित तो होंगे, तो ऐसा है कि मैं पहले पीड़ित हो जा, तदा तदा मया प्रथमम संतप्तव्यम, तो पहले क्या है कि मेरे द्वारा पहले संतप्त हो ले जाना चाहिए, हो जाया जाना चाहिए। मैं स्वयं अपने को पहले पीड़ित कर लेती हूँ, अर्थात कष्ट देती हूँ। चेटी ऐसा करो कि गृहाण माम रत्नावली, वो जो रत्नावली है उस रत्नावली को आप ले लें, और मम भगिन्या यानी मेरी बहन, यानी चेटी को यहाँ पर आप बहन बना करके करिए, सॉरी जो मम भगिन्या आर्याभूताय गत्वा समर्पय, और जो मेरी जो बहन है आर्याभूता, अर्थात जो धूता है, यानी आर्याभूता का मतलब है यहाँ पर चारुदत्त की पत्नी, उनको जाकर के समर्पय, ये जाकर के उनको दे देना। और कहना वक्तव्यम च, और मेरी ओर से कहना कि अहम श्री चारुदत्तस्य गुण निर्जिता दासी, अब देखिए ये सारे जो शब्द हैं, यहाँ पर दासी का अर्थ कोई दासी या चेटी या नौकरानी या मेड नहीं है, बल्कि जब मनुष्य प्रणय में जाता है, जब मनुष्य किसी के प्रेम के वशीभूत होता है, तो उसमें वो अपने को सर्वथा समर्पित कर देते हैं। और दास या दासी भाव जो है वो अपने को सर्वथा समर्पित करने का ये भाव है, समर्पण का भाव होता है। इसलिए हम भगवान के दास होते हैं। तो अहम श्री चारुदत्तस्य दासी, यानी मैं चारुदत्त की दासी हूँ। कैसी? गुण निर्जिता, उनके गुणों में मेरा, मेरी रति है, उनके गुण से मैं कह सकते हैं कि खरीदी गई, बनाई गई दासी हूँ। अर्थात चारुदत्त के गुणों से मैं इतना अभिभूत हो चुकी हूँ कि मानो मैं चारुदत्त के ही अधीन हूँ, और चूँकि मैं चारुदत्त के ही अधीन हूँ इसलिए मैं चारुदत्त की दासी हूँ। तदा युष्माकमपि, उसी प्रकार कहना कि युष्मा मतलब हमारी, तुम्हारी भी। तदेशा कथई तथैव कंठाभरणम भवतु रत्नावली, और कहते हैं कि ये रत्नावली उसी जगह के लिए बने, कंठाभरण बने जहाँ की यह थी, तो उसी प्रकार से यह रत्नावली आपके कंठों का आभूषण बने, अर्थात आप ये कंठाभरण स्वीकार करें। चेटी कहती है, आर्ये कुपिष्यति चारुदत्तः आर्यायै तावत, भाई आप ऐसा कह रही हैं तो चारुदत्त जो है वो क्रुद्ध हो जाएँगे आर्या के लिए, आपके लिए, है ना। भाई आप जल्दी से जाइए, लेट करेंगे तो हो सकता है कि आर्या चारुदत्त, जो चारुदत्त है वो गुस्सा कर लें, क्रोध कर लें। वसंत सेना कहती है, गच्छ न कुपिष्यति, तुम जाओ तो सही, क्रोध नहीं करेंगे। चेटी गृहीत्वा यदा ज्ञापयति, चेटी वह रत्नावली अपने हाथ में ले लेती हैं और चली जाती हैं। इति निष्क्रम्य पुनः प्रविशति, और लेकर के वो फिर प्रवेश करती हैं। आर्ये भणति आर्या धूता, आर्यपुत्रेण युष्माकं प्रसादी कृता न युक्तम ममेतां गृहीतुम, आर्यपुत्र एव ममाभिवरण विशेष इति जानातु भवति। अब ये देखिए, हमारे जितने भी Sanskrit साहित्य के नाटक हैं उनके नायकों के प्रायशः कम से कम दो पत्नियाँ होती हैं। हम राम आदि वाले जो चरित्र हैं उनको यदि छोड़ दें तो जितने भी इस प्रकार के काल्पनिक चरित्र हैं या ऐतिहासिक चरित्र हैं या पौराणिक चरित्र हैं, आप पाएँगे चाहे वो दुष्यंत हो, चाहे वो वासवदत्ता हो, या चाहे पुरुरवा हो, या चाहे वो अग्निमित्र हो, ऐसे जो भी उदयन हो, हम पाते हैं उनकी दो रानियाँ होती हैं, दो पत्नियाँ होती हैं, एक से अधिक पत्नी होती है।
वो जाती है लेकर के धूता के पास और लौटती है और कहती है कि आर्या धूता भणती। भाई आप आर्या धूता निवेदन कर रही है कि आर्य पुत्रेण युष्माकम प्रसादीकृता। अर्थात आर्य चारुदत्त ने आपको प्रसन्न करने के लिए आपसे, आपको इन्होंने यह आभूषण दे दिया। अर्थात आर्य पुत्र ने आपको प्रसन्न किया है। न युक्ताम ममैताम ग्रहीतुम। यह उचित नहीं कि मैं पुनः उसे वापस लूँ। आर्यपुत्र एवं ममाभरण विशेष। जो आर्यपुत्र अर्थात चारुदत्त ही मेरे लिए सब कुछ है, वही मेरा आभूषण है। अब देखिए, ये जो पति पत्नी का जो संबंध है, एक और हम वसंत सेना का समर्पण चारुदत्त के लिए देख रहे हैं। चारुदत्त के लिए वसंत सेना एक और अपने को कह रही है कि मैं चारुदत्त के गुण निर्जिता दासी हूँ। और दूसरी ओर जो पत्नी है, उस गरीबी में भी, उस दीन दशा में भी, जो सदैव छाया की तरह अपने पति का साथ दे रही है वो धूता वो धूता कहती है कि कुछ भी हो जाए, मेरे लिए तो वही मेरा आभूषण है, आर्यपुत्र ही मेरा आभूषण, विशिष्ट आभूषण है। ऐसा भी नहीं कि सोने का, हीरे का, जवाहरात का आभूषण है, बल्कि ममाभरण विशेष इति जानातु भवती। और ये जो जानातु भवती है, हम ये नहीं कहेंगे कि धूता स्नब कर रही है, लेकिन वो धूता की दृढ़ता है, वो धूता का पति प्रेम है, वह धूता का पति के लिए समर्पण है कि वो संदेश में कहती हैं कि आप यह जान लें कि आर्य चारुदत्त ही मेरा आभूषण विशेष है। अब ये वृत्तांत जैसे ही खत्म होता है, मैंने आपको शुरू में ही सूचना दी ही दी ही है कि मंच पर धूता उपस्थित नहीं है, मंच पर चारुदत्त उपस्थित नहीं है, लेकिन चर्चा में है। तो चूँकि दस चरित्र जो है वो मंच पर दिखाई पड़ते हैं, लेकिन कतिपय अन्य ऐसे चरित्र हैं जो मंच पे यद्यपि नहीं है, लेकिन उनका उल्लेख संवादों में अवश्य होता है। खैर, ततः प्रविशति दारकम गृहीत्वा रदनिका। उसके बाद उस बच्चे को लेकर के रदनिका, अर्थात जो रोहसेन है, जो चारुदत्त और धूता का पुत्र है, उनको अपने साथ लेकर के रदनिका मंच पर आती है। अब मंच पर पहले से ही चेटी और वसंत सेना है, एक साइड होगा उनका। मैं समझता हूँ कि नाटकीय दृष्टि से दूसरे साइड में अब रोहसेन और रदनिका होंगे, क्योंकि इन दोनों का डायरेक्ट कन्वर्सेशन होगा और उस कन्वर्सेशन को वसंत सेना सुनेगी। और चूँकि दोनों में अभी हेलो हाई नहीं है, क्योंकि वसंत सेना को ऑल ऑफ़ सडन उस रोहसेन के पास प्रवेश दिलवाएगा नाटककार। तो रदनिका कहती है ए ही वत्स क्रीडावह। वत्स अर्थात जो रोहसेन है, बच्चे के लिए प्रयोग है। पुत्र, आओ, शकटिका से खेलते हैं। शकटिका गाड़ी से खेलते हैं। आप ध्यान रखेंगे, इस गाड़ी का भी विशेषण नहीं है, मृत आदि, यानी मिट्टी आदि विशेषण नहीं है। लेकिन हम यहाँ पर ग्रहण करेंगे कि कदाचित वह वही गाड़ी है जिस गाड़ी जो गाड़ी मिट्टी की बनी हुई है। क्यों? क्योंकि दारक जो रोहसेन है, वह अभी सकरुणम। अब करुणम यानी हम यहाँ पर लेंगे रोते हुए, बिलखते हुए, एक उस रोने में भी एक अलग प्रकार का जिद होगा, जिस जिद में हम पाएँगे कि एक मार्मिकता, एक वात्सल्य उभरेगा। और दारक कहेगा, रदनी के किम ममैतया मृत्तिका शकटिकया तामेव सौवर्ण शकटिकाम देही। कह रहा किम मम एतया मृत्तिका शकटिकया। अरे मेरे लिए इस मिट्टी की बनी हुई गाड़ी का कोई प्रयोजन नहीं है। तामेव सौवर्ण शकटिकाम देही, मुझे तो वो वाली सोने की गाड़ी दो। मित्रों, हम उस स्थल विशेष पर पहुँच चुके हैं जहाँ पर पहली बार नाटककार ने इस मृच्छकटिकम नामक प्रकरण में मृत्तिका शकटिका शब्द का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ जो है, जिसका निहितार्थ जो है, वह मृच्छकटिकम है। इसकी व्याख्या हम लोग आगे जानेंगे, इसके इस निहितार्थ को हम आगे जानेंगे। आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।